Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हमारा टॉपिक है theirfeelingsforyou right now. So right now जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं, आपके पर्सन आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं ये हम जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पर्सन के साथ, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है और बिल्कुल Timeless है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप सबसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, इसके अलावा बहुत से लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि आप सामने आएँ। सो, मैंने पहले भी अपनी अक्सर वीडियोस में आप लोगों से share करती हूँ कि हंड्रेड के के बाद आ, मैं आप लोगों के सामने आऊँगी और आ, अपने बारे में बहुत सी चीज़ें आप लोगों के साथ share करूँगी, अपनी जर्नी भी आप लोगों के साथ share करूँगी। सो, आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सपोर्ट करें और इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी share करें ताकि हमें ग्रो करने में थोड़ी सी और हेल्प मिल जाए और जल्दी जल्दी से हमारी हंड्रेड के फैमिली कंप्लीट हो जाए। फिर मैं आप लोगों के सामने भी आऊँगी और ये आप लोगों का हक बनता है because अभी तक हमारे चैनल पे जितनी भी प्रोग्रेस हो रही है वो सब आप लोगों की वजह से है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। So thank you so much, बहुत दिल से आ, आ, मैं आप लोगों की शुक्रगुज़ार हूँ। सो, आप लोग मेरी फैमिली की तरह हैं और ये चैनल है ही आप लोगों का। सो यस, इसके अलावा Personal Readings मैं नहीं करती हूँ और uh, मेरी कोशिश होती है कि मैं हर वीडियो में इस बारे में आपको अपडेट करूँ। यूट्यूब पर ही मैं लाइव आकर आपके क्वेश्चन एंड आंसर्स ले लेती हूँ। सो मेरी कोशिश ये है कि आने वाले वक्त में मैं uh, हफ्ते में एक दफ़ा ज़रूर लाइव आया करूँ ताकि आप लोगों के क्वेश्चन एंड आंसर्स हो जाया करें। सो, अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो, ये बिल्कुल रैंडम मैसेजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ रेजोनेट करें। So let's start. सबसे पहले हमारे पास ऑब्स्टिकल्स। सो मे बी इस वक्त आ, कुछ चैलेंजेस हैं, ऑब्स्टिकल्स हैं आप लोगों के कनेक्शन में। एक एक मसला ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन के कंट्रोल इश्यूज़ हैं।
फिर है हमारे पास स्टॉकिंग। सो मे बी आप या आपके पार्टनर या फिर आप दोनों एक दूसरे को सोशल मीडिया पर स्टॉक कर रहे हैं। मे बी आप में से कुछ लोगों की फ़ाइट हुई है रिसेंटली और आप लोग इस वक्त नो कॉन्टैक्ट में हैं। मे बी आप किसी फायर साइन से डील कर रहे हैं, Aries, Leo, Sagittarius, and then level up, level up. So आप चाहते हैं कि आपके पर्सन लेवल अप हों, चीज़ें ग्रो करें, आगे बढ़ें, राइट। Um, इसके अलावा अगर कोई फायर साइन नहीं भी है, आई फील आप चाहते हैं कि कोई एक्शन हो, चीज़ें प्रोग्रेस करें। सो लेट्स सी आपके पर्सन की इस वक्त आपके लिए क्या फीलिंग्स हैं जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं, क्या हैं उनकी फीलिंग्स। सो ये सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ हमेशा। सो याद रखिएगा कि एनर्जीज चेंज होती रहती हैं, ओनली डिवाइन नोज़ कि फाइनली आपकी ज़िंदगी में क्या होना है। ओके, सो लेट्स सी आपके पर्सन की फीलिंग्स इस वक्त क्या हैं। हमारे पास है ace of swords, knight of pentacles, so air energy, earth energy, ace of pentacles, earth energy, seven of swords, air energy, air and earth. Bottom of the deck पर हमारे पास है six of pentacles, wow, earth, air, Taurus, Virgo, Capricorn, Libra, Gemini, Aquarius, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच हो तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, और फायर से आप एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी ऐड कर लें। सो फोकस आपने रखना है एनर्जी पर, अगर एनर्जी आपसे मैच हो तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। So with ace of swords I feel कि आपके पर्सन आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं इस वक्त, वो ये सोच रहे हैं राइट नाउ जो उनकी फीलिंग्स हैं, किसी बात पर वो आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं, क्लैरिफिकेशन देना चाहते हैं, कुछ एक्सप्लेन करना चाहते हैं। और ये वो जो भी एक्सप्लेन करना चाहते हैं काफ़ी अरसे से उन्होंने आपके साथ शेयर नहीं किया, वो नहीं एक्सप्लेन कर पाए ये जो भी बात है जो उन्होंने आपसे छुपाई हुई है। और उसका मेन रीज़न ये है कि वो डरते हैं कि आप इस बात को अंडरस्टैंड शायद नहीं करेंगे। सो दे रियली वांट कि कोई बात ऐसी है उनके दिल में जो उन्होंने आपसे छुपाई हुई है, जिसका उन्हें डर है कि आप उसको शायद अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, या कोई चीज़ वो ऑलरेडी आपको बता चुके हैं जिस पर आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बहुत ज़्यादा सख्त है, मे बी आप नहीं समझना चाह रहे हैं उनकी बात, ये हो सकता है। बट इसके बिल्कुल ऑपोजिट भी हो सकता है, मे बी आप रेडी हैं मानने के लिए बट वो आ, आपको मिसअंडरस्टैंड करें, ये भी हो सकता है। सो आई फील कि ये इंसान आपको कुछ बताना चाहते हैं, कुछ ऐसा कि जो जिसको आप अंडरस्टैंड करें, कुछ बहुत ट्रूथफुल कम्युनिकेशन ये इंसान आपके साथ करना चाहते हैं। इनके नज़दीक ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो ये आपसे करना चाहते हैं। And with the knight of pentacles and ace of pentacles, ये इंसान यू नो आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। और ये इंसान आपको ये भी कहना चाहते हैं कि वो आपके साथ you know slowly slowly step by step इस कनेक्शन में आगे चलना चाहते हैं। थोड़ी स्लो मूविंग एनर्जी है ये। ये इंसान आपको कुछ ऑफ़र करना चाहते हैं और ये ऑफ़र आपको करने के लिए बहुत टाइम से सोच रहे हैं, बड़ा टाइम लगा है और वो आपके साथ I really feel कि एक स्ट्रॉन्ग स्टेबल सिक्योर कनेक्शन बनाना चाहते हैं। एंड मे बी ये चीज़ आपसे हिडन है, उन्होंने अभी तक आपको नहीं बताया कि वो आपके साथ रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं या वो क्या प्लान कर रहे हैं आपके लिए, उन्होंने आपको नहीं बताया है। और ये इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा सपोर्टिव होना चाहते हैं, ये इंसान आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, आपके साथ इक्वली चलना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस कनेक्शन पर, क्योंकि ये equal balance of give and take का कार्ड है। सो, मुझे लग रहा है कि जैसे ये इंसान आपके लिए कोई सरप्राइज़ प्लान कर रहे हैं। I really feel बड़ी स्ट्रॉन्ग वाइब आ रही है कि कोई सरप्राइज़ प्लान कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए एक नया स्टार्ट भी हो सकता है ये एस ऑफ पेंटिकल्स, यानी ये इंसान शायद ये सोच रहे हैं कि अब टाइम आ गया है कि आप लोगों का रिकन्सिलिएशन हो जाए, आपके इस कनेक्शन में एक नई शुरुआत हो जाए, उसका टाइम अब आ गया है। सो, मुझे क्लियरली कुछ लोगों के लिए ये भी नज़र आ रहा है। सो, ये इंसान इस वक्त ये फील कर रहे हैं कि उन्होंने बहुत टाइम ले लिया है, बहुत टाइम हो गया है, अब वक्त आ गया है कि वो आपसे खुल कर बात करें किसी चीज़ के बारे में। सो I really feel कि there is something strongly about communication. यहाँ पर कुछ कम्युनिकेशन से रिलेटेड कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो वो आपसे शेयर करना चाहते हैं। सो I feel कि बड़े क्लियर मैसेजेस हैं, बट सेवन ऑफ सोर्ड्स को हम क्लैरिफाई करेंगे कि ये सेवन ऑफ सोर्ड्स क्या है, ये क्या हिडन है। Two of swords, so maybe ये इंसान कंफ्यूज्ड थे, बहुत अरसा कंफ्यूज रहे हैं, इसीलिए उन्होंने आपसे ये बात शेयर नहीं की जो वो अब शेयर करना चाहते हैं, जो क्लैरिटी वो आपको देना चाहते हैं, वो बहुत अरसे से उस बारे में श्योर नहीं थे। मे बी वो अपनी फीलिंग्स के बारे में श्योर नहीं थे कि वो फ्यूचर में कैसे इस कनेक्शन को लेकर जाना चाहते हैं या वो क्या फ्यूचर देख रहे हैं आप दोनों का, उस बारे में श्योर नहीं थे, कंफ्यूजन थी उनके जहन में। सो अब वो थोड़ा रेडी दिखाई दे रहे हैं आपसे क्लियरली कम्युनिकेट करने के लिए। एक और कार्ड हम लेंगे सेवन ऑफ सोर्ड्स को लेकर, थ्री ऑफ वॉन्ड्स। सी, ये इंसान कंफ्यूज थे कि अभी राइट टाइम नहीं है, अभी मुझे शेयर नहीं करना चाहिए, जब मैं बिल्कुल श्योर हूँ, रेडी हूँ, फिर ही मुझे कम्युनिकेट करना चाहिए। सो I really feel कि ये कोई नेगेटिव चीज़ नहीं है जो आपके पर्सन ने आपसे छुपाई है, ये सिंपली बस ये है कि वो फ्यूचर आपके साथ शायद अपना नहीं देख पा रहे थे, बट अब बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक और पॉजिटिव होकर आप दोनों के फ्यूचर का सोच रहे हैं। कुछ उनके दिल में बहुत पॉजिटिविटी आई है और इसी वजह से वो कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं कि वो अपना सच आपसे कह सकते हैं। सो कोई बात जो उन्होंने आपसे छुपाई थी, इनका बहुत दिल है कि वो बात आप तक कन्वे कर दें, बहुत इंपॉर्टेंट बात कोई वो आपसे करना चाहते हैं। सो हम देख लेते हैं कि ये एस ऑफ सोर्ड्स क्या है। Let's see, because मैं क्यूरियस हो रही हूँ अब कि वो क्या आपसे आखिर कहना चाहते हैं। कोई हिंट?
ज़ाहिर है कि एग्जैक्टली तो वो ये नहीं कहेंगे जो आएगा इस रीडिंग में, बट कोई hint, let's see ace of swords क्या है, ये क्या इंपॉर्टेंट बात है जो वो आपको बताना चाहते हैं जो उन्होंने बहुत अरसे से आपसे नहीं की है। Two of pentacles, two of swords. So ये बैलेंस का कार्ड भी होता है। समटाइम्स ये भी हो सकता है कि कोई और इंसान, कोई और चीज़ जिसको वो जगल कर रहे हैं आपके साथ, उनके लिए बड़ा डिफ़िकल्ट हो रहा था। हो सकता है कि उनके घर वालों ने उनके लिए कोई रिश्ता देखा हो, किसी को देखा हो उनके लिए, और वो बहुत टाइम से उन्हें देख रहे थे सिर्फ अपने घर वालों के प्रेशर की वजह से, बट फाइनली उन्होंने डिसीजन ले लिया है कि उन्होंने आपको चूज़ कर लिया है और उस इंसान के साथ उन्होंने नहीं चलना है। और ये बात शायद वो आपसे आपसे घबरा रहे थे, नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो डर रहे थे कि आप उन्हें जज करेंगे, क्योंकि उनको कोई लगाव नहीं था उस इंसान से, वो सिर्फ फैमिली प्रेशर में उस इंसान से मिल रहे थे। सो शायद ये बात वो आपको बताना चाहते हैं कि ऐसे ऐसे हो रहा था आ, और मैंने अब डिसाइड कर लिया है, मैंने उस इंसान के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं रखना, मैंने अपनी फैमिली को भी बता दिया है कि अभी I am not ready for commitment, किसी के साथ मुझे कमिटमेंट नहीं करनी, और वो इंसान उन्होंने अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया है। कुछ लोगों के लिए मुझे क्लियरली ये ये मैसेज मिल रहा है कि आपके पर्सन ऐसी कोई बात आपसे करना चाहते हैं। एक और कार्ड हम लेंगे, कोई और हिंट, क्या बात है ये जो वो आपसे करना चाहते हैं। फाइव ऑफ कप्स। सो ये इंसान आप आपसे ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने कहीं ना कहीं आपको पास्ट में बहुत डिसअपॉइंट किया, उन्हें अपने आप पर गुस्सा भी आया, उन्हें अपने आप से बहुत ज़्यादा अपने अंदर बड़ा एक एक आप कह लें कि शर्मिंदगी महसूस हुई कि वो आपके साथ ऐसा कर रहे हैं, आपके होते हुए किसी और इंसान को भी देख रहे हैं, बट ये सिर्फ फैमिली प्रेशर में आकर उन्होंने किया, या फॉर what ever reason कोई प्रेशर, कोई प्रॉब्लम था जिसमें उन्होंने ये किया। आ, वो कभी भी ऐसा नहीं करना चाहते थे, आपको धोखा नहीं देना चाहते थे, कभी भी वो डिसअपॉइंट नहीं करना चाहते थे। उन्हें बड़ी शर्मिंदगी है ख़ुद से कि उन्होंने ये बात आपसे छुपाई, बट वो अब ये आप आपसे छुपाना नहीं चाहते, आपको क्लियरली बताना चाहते हैं कि उन्होंने चूज़ किया है आपको, वो अपने फ्यूचर में आपको देखते हैं, वो आपके साथ रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, किसी और इंसान के साथ रिलेशन में नहीं जाना चाहते, वो जगल नहीं करना चाहते। उन्होंने आपको चूज़ कर लिया है और उस इंसान को ज़िंदगी से निकाल दिया है। सो ये थोड़ी थोड़ी थर्ड पार्टी वाइब्स आ रही हैं मुझे। अगर कोई थर्ड पार्टी आ रही थी उसको निकाल दिया है आपके पर्सन ने। आ, ये ये उनका वर्क भी हो सकता है, कोई इंसान भी हो सकता है, बट I feel कि ये कोई प्रेशर में आकर उस इंसान से मिल रहे थे या उसको देख रहे थे। इसमें आपके पर्सन की कोई इंटेंशन, कोई रोमांस, कोई फ्लर्ट नहीं था, बिल्कुल भी इन्वॉल्व नहीं था। आपके पर्सन की फीलिंग्स इन्वॉल्व नहीं थी इस सारी सिचुएशन में। सो वो आपको सच्चाई के साथ ये सारी बातें बताना चाहते हैं कि उन्होंने आपके ट्रस्ट को एक लम्हे के लिए भी नहीं तोड़ा है और उन्होंने आपको बिल्कुल भी धोखा नहीं दिया है, और अब वो उस सिचुएशन में से निकल आए हैं, अब वो सिर्फ आपके साथ हैं, वो सिर्फ आप पर अपनी एनर्जी, अपना टाइम इन्वेस्ट करना चाहते हैं, किसी और पर नहीं करना चाहते हैं। वो बहुत परेशान और कंफ्यूज्ड रहे हैं पिछले कुछ अरसे में, बट अब उन्होंने माइंड मेकअप कर लिया है कि वो इस कन्फ्यूजन में नहीं रहेंगे, वो गिल्ट में नहीं ज़िंदगी गुजार सकते हैं। सो उन्होंने ये डिसीजन ले लिया है कि वो आपके साथ चलना चाहते हैं। सुपर सुपर स्पेसिफिक मैसेजेस हैं आज की रीडिंग में। सो लेट्स सी अभी ये इंसान और क्या फील कर रहे हैं आपके लिए। सो ये टोटली कोई और मसला भी हो सकता है जो आपके पर्सन आपको बताना चाहते हैं, बट ये मैसेज किसी के लिए था जो अभी अभी मैंने आप लोगों से शेयर किया, किसी के लिए तो था। सो टू टू किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। ओके, सो लेट्स सी कि आपके पर्सन और आपके लिए क्या फील कर रहे हैं इस वक्त, राइट नाउ। हमारे पास है कॉन्ट्रैक्ट। सो आपके पर्सन को ये महसूस होता है कि वो आपसे जुड़े हैं, आपसे बंधे हैं, आपके साथ उनका सोल कॉन्ट्रैक्ट है, और वो आपके साथ यू नो कॉन्ट्रैक्ट को मैं मैरिज के तौर पर भी देखती हूँ कि ये इंसान बस आप ही से जुड़े हैं, आप ही से बिलोंग करते हैं, वो ऐसा फील करते हैं कि आप ही के साथ उनका एक एक सोल कॉन्ट्रैक्ट है, एक इनविजिबल सा कॉन्ट्रैक्ट है जो वो अपने अपनी रूह में यू नो फील करते हैं कि जैसे उनकी रूह आपसे बंधी है और वो आपके ट्रस्ट को तोड़ नहीं सकते हैं, वो आप ही से जुड़े हुए हैं, उन्हें ऐसी फीलिंग आती है आपको लेकर। सो सिक्स किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, ये भी सिक्स है, सिक्स सिक्स टू टू। फिर है स्टॉर्म वार्निंग नंबर टेन। सो ये इंसान ये सोच रहे हैं कि उन्होंने एक बड़ा ही मुश्किल टाइम देखा है और काटा है, जब वो ये सारी सारी इस प्रॉब्लम में थे, जो भी उन्होंने आपसे प्रॉब्लम छुपाई उसमें जब वो थे, ये उनके लिए बहुत डिफ़िकल्ट टाइम था, यू नो गिल्ट था, प्रेशर था, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी। और फाइनली उन्हें ये रियलाइज़ हुआ कि वो आपसे जुड़े हैं, आपसे बंधे हैं, वो आप ही से बिलोंग करते हैं और इसमें ये वो आपकी अमानत हैं। उन्हें ऐसा फील हुआ कि वो आपकी अमानत में यू नो गलत कर रहे हैं, उस अमानत का ख़याल नहीं कर रहे हैं, वो बिट्रे कर रहे हैं आपके ट्रस्ट को, उन्हें ऐसा फील हुआ। और फिर एक मोमेंट ऐसा आया कि उन्होंने फ़ैसला ले लिया कि अब वो ऐसा नहीं करेंगे, अब वो उन्हें किसी और एक को चूज़ करना होगा। एंड आई फील कि उन्होंने आपको चूज़ कर लिया है और ये इंसान आपको यही बताना चाहते हैं, वो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं बहुत इम्पॉर्टेंट बात। सो ये टोटली कोई और इशू भी हो सकता है।
जो मैंने कहा ज़रूरी नहीं कि वही इशू हो, ये कम्प्लीटली कोई और इशू हो सकता है, बट प्रॉब्लम यही लग रहा है मेनली कि कोई और चीज़ थी जिसको प्रायोरिटी आपके पर्सन ने दी पहले, या फिर इंसाफ नहीं कर पा रहे थे, बैलेंस नहीं ला पा रहे थे, और अब उन्होंने डिसाइड कर लिया है कि वो आपके आपके ऊपर एनर्जी, अपनी, अपना टाइम, अपनी अटेंशन ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे बिकॉज आप डिज़र्व करते हैं। You see, co create number 40। So आपके साथ यू नो वो क्रिएट करना चाहते हैं abundance, happiness, and they know कि आपके साथ वो क्रिएट कर सकते हैं, आपके साथ मिलकर एक खूबसूरत ज़िंदगी बिल्ड कर सकते हैं। And then time to go number 45। So I really feel कि आपके पर्सन ये सोच रहे हैं और फील कर रहे हैं कि इट्स टाइम कि अब वो आपकी तरफ आएँ। अब टाइम आ गया है कि आप दोनों बिल्ड करें इस कनेक्शन को। अब टाइम आ गया है आप लोगों के एक नए स्टार्ट का। मे बी ये कोई ऐसे इंसान है जिन्होंने आपसे वॉक अवे किया था, आपके ऊपर अपने वर्क को या किसी और चीज़ को प्रायोरिटी दी थी और अब उन्हें इसी बात का गिल्ट है और यही तकलीफ़ है कि मैंने ऐसा क्यों किया था। नाउ दे फील कि अब वो वापस आना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में और आपके साथ फिर से बिल्ड करना चाहते हैं इस कनेक्शन को, और इस दफ़ा चीज़ें डिफरेंट अंदाज में करना चाहते हैं, स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, आपको सिक्योरिटी देना चाहते हैं। ऐसे, ऐसा कनेक्शन नहीं बनाना चाहते जिसके टूटने का डर हो हर वक्त। सो लेट्स सी और क्या फील कर रहे हैं इस वक्त, वो और क्या फील कर रहे हैं। विजडम। सो आई फील कि सारी सिचुएशन ने आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा वाइज किया है। विजडम, उनको ये भी लगता है कि आप भी एक बहुत वाइज इंसान हैं। And then triumph and success, I feel कि ये अगेन एस ऑफ सोर्ड्स है। सो ये इंसान अब आपसे ट्रूथफुल होना चाहते हैं। फिर वही बात, एस ऑफ सोर्ड्स से आप लोगों की रीडिंग शुरू हुई थी और फिर एस ऑफ सोर्ड्स आ गया है। ये इंसान आपसे क्लियरली कम्युनिकेट करना चाहते हैं। दे फील कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपसे कम्युनिकेट करना, इस वक्त सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपसे बात करना, ज़रूरी बात करना। Healing family issues. So family का लफ्ज़ अगर आप हटा दें, आपके साथ जो भी उनका इशू है उसे आपके पर्सन हील करना चाहते हैं। और लिटरली कोई फैमिली इशू हो भी सकता है, हो सकता है वही बात जो मैं पहले करी थी कि उनके फैमिली ने प्रेशराइज़ किया था उन्हें किसी और को देखने के लिए, रिलेशनशिप के लिए, शादी के लिए, कमिटमेंट के लिए। सो, उन्होंने अपनी फैमिली को बता दिया कि मुझे नहीं करना है, आई एम नॉट इंटरेस्टेड, मुझे अब उस इंसान को नहीं देखना, ना उससे मिलना है, राइट। और यही इशू क्रिएट हो गया। सो, अब वो कोशिश कर रहे हैं कि फैमिली के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे हो जाएं और वो उनको किसी तरह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये उनकी लाइफ का डिसीजन है जो वो ख़ुद लेना चाहते हैं। लिटरली इस कार्ड का ये मतलब भी हो सकता है। और दूसरा ये भी कि मे बी कोई और फैमिली इशू उनका चल रहा हो जिसकी वजह से वो आपको निगलेक्ट कर रहे थे, उन्होंने अपनी फैमिली को प्रायोरिटी दी आपके ऊपर। सो हो सकता है कि ये इशू हो आप लोगों के दरमियान। फिर है हमारे पास forgiving and learning. So maybe ये इंसान आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं जो भी उन्होंने किया, आपको प्रायोरिटाइज़ उन्होंने नहीं किया, उन्होंने ज़रा भी आपकी परवाह नहीं की, कदर नहीं की, उन्हें गिल्ट है इस बात का और वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं और आपको बताना चाहते हैं कि उन्होंने लर्न किया है। ये जो भी सिचुएशन से आप लोग गुज़रे हैं, आपके पर्सन ने लर्न की है, अपनी मिस्टेक से लर्न किया है उन्होंने। उन्हें एहसास हो रहा है कि उन्होंने जो किया वो ठीक नहीं था, वो गलत था और वो इसको रिपीट नहीं करना चाहते हैं। लेट्स सी और क्या फील कर रहे हैं वो इस वक्त, राइट नाउ उनकी फीलिंग्स क्या हैं। Love endures. Number 43, love does not give up or lose faith. Love is helpful and withstands every situation. So I really feel कि आपके पर्सन आपके लिए फ़ाइट करने के लिए तैयार हैं, बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं, अपनी फैमिली को अपने अगेंस्ट ले जाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। यानी आई रियली फील कि ये इंसान आप पर गिव अप नहीं करेंगे, नहीं करना चाहते हैं। इस वक्त उनकी ये फीलिंग है कि वो बर्दाश्त करेंगे और अपनी फैमिली को शायद मनाने की भी कोशिश करेंगे आपके लिए। Be authentic, oh my God. So शुरुआत से लेकर अब तक इस रीडिंग के मैं आपसे ये कह रही हूँ कि ये इंसान आपके साथ ट्रूथफुल होना चाहते हैं, आपको कोई सच्चाई बताना चाहते हैं। और आप देखें कि बी ऑथेंटिक का कार्ड आ गया, इसका नंबर 39 है। Be real and true to who you are and how you feel. So ये इंसान ट्रू होना चाहते हैं आपके साथ, ट्रूली आपको बताना चाहते हैं कि आखिर उनकी ज़िंदगी में चल क्या रहा है, उनका आगे का प्लान क्या है, जो भी उनके मन में चल रहा है और जो कुछ भी उन्होंने आज तक आपसे छुपाया है, ये इंसान अब फाइनली आपके साथ रियल होना चाहते हैं, without any mask, without any secrets. आपसे खुलकर बात करना चाहते हैं, ऑथेंटिक होना चाहते हैं, बिना किसी डर के आपसे हर बात शेयर करना चाहते हैं। तो ये इंसान इस वक्त ये एक नीड फील कर रहे हैं कि उन्हें आपसे कम्युनिकेट करना चाहिए। जब तक वो कम्युनिकेट नहीं करेंगे चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं हो सकेंगी, आप लोगों का कनेक्शन ठीक नहीं हो पाएगा। सो आई फील कि ये इंसान अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं आपसे कम्युनिकेट करने के लिए। सो लेट्स सी आपके लिए क्या मैसेज है, क्या गाइडेंस है। दो cards.
So इस कार्ड के ऊपर लिखा है the past is now behind you, release it and embrace new possibilities. A new path is now available to you, follow it with faith. So faith के साथ इस न्यू पाथ को आप फॉलो करें और पास्ट को रिलीज़ कर दें और नई पॉसिबिलिटीज़ के लिए ओपन रहें। ये आपके लिए मैसेज है। Next is transformation. Your relationship with one another is about to deepen. Love conquers and transforms all things. So आप लोगों का कनेक्शन ट्रांसफॉर्म हो रहा है, इसमें कोई शक नहीं, और डीप होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि आपके पर्सन आपके साथ ऑथेंटिक होने वाले हैं, रियल होने वाले हैं, आपके साथ क्लियरली कम्युनिकेट करने वाले हैं और इसी वजह से ये कनेक्शन ट्रांसफॉर्म हो रहा है और डीप हो रहा है। आप लोगों का बॉन्ड डीप होने वाला है बिकॉज़ ये इंसान अब आपके साथ ट्रू होने वाले हैं। सो, दो और कार्ड्स हम आपके लिए लेंगे। आपके लिए क्या गाइडेंस है? In the near future. So I really feel कि बहुत जल्दी, very soon in the near future आप लोगों के दरमियान जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएंगे बहुत जल्द, यानी कि इन द नियर फ्यूचर ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे। जो बातें भी मैंने अभी तक आपसे कही, जो उनके मन में चल रही हैं, जो वो कहना चाहते हैं आपसे, वो बहुत जल्दी आपसे करेंगे in the near future. And then compromise. So I also feel कि ये इंसान कॉम्प्रोमाइज़ के लिए तैयार होंगे, फ्लेक्सिबल होने के लिए, बैलेंस लाने के लिए तैयार होंगे। मे बी अभी तक सिर्फ आप उनके लिए स्टैंड लेते आ रहे थे, अब फाइनली आपके पर्सन आपके लिए स्टैंड लेने वाले हैं। I really feel that. And in the near future I really feel कि आपके पर्सन अपने दिल को फॉलो करने वाले हैं और आपकी जो दिल की डिज़ायर है वो पूरी होने वाली है। मैं इस इमेज को जब भी देखती हूँ दूर से एकदम अगर हम देखें तो ऐसे लगता है कि जैसे दिल का इमेज है, रियल में जैसे हार्ट होता है ना, तो एकदम से ऐसे लगता है कि ये दिल बना हुआ है, जैसे असली दिल होता है, वो तस्वीरों वाला नहीं। सो आई आई फील कि जो आपके दिल की डिज़ायर है वो पूरी होने वाली है इन द नियर फ्यूचर। और इन द नियर फ्यूचर का मतलब ये है कि अगले एक दो तीन महीनों में कुछ बड़ा सिग्निफिकेंट होने वाला है। सो, ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.